नमस्कार, आप देख रहे हैं Special Coverage News और मैं हूं आपके साथ शिवकुमार मिश्रा। हमारे साथ हैं आदरणीय आलोक सर, उनका स्वागत और अभिनंदन। आज एक बड़ी खबर सामने आई जिसे टीवी चैनल्स यानी मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखाई गई, क्योंकि अगर वो खबर चली तो यूपी की योगी सरकार और केंद्र की Narendra Modi सरकार दोनों कटघरे में खड़े हो जाए। प्रधानमंत्री जी जब पहली बार 2014 में बनारस आते हैं तो कहते हैं, मैं यहां आया नहीं हूं, मुझे बुलाया है मां गंगा ने। आज NGT ने वाराणसी के जिलाधिकारी से जो सवाल किया है उसने मोदी और योगी सरकार के स्वच्छता कार्यक्रम की पूरी पोल खोल दी। DM साहब पर अब कोई जवाब नहीं है। उन्होंने पूछा, हम तो गंगा का पानी नहीं कह सकते, NGT ने यह सवाल किया था, हम तो गंगा के जल को निर्मल जल मानते हैं, आचमन करने से हमारे पाप धुल जाते हैं। उस गंगा के जल को NGT ने सवाल किया है, DM साहब पीकर दिखाइए और नहा कर दिखाइए, नहीं तो बोर्ड लगवा दीजिए बड़े-बड़े, यहां नहाना और ये पानी पीने, ये नहाने योग्य नहीं है और पा, पानी पीने योग्य भी नहीं है। आपको याद होगा कि एक कैबिनेट मंत्री थी उमा भारती, जिन्हें गंगा साफ सफाई अभियान का अलग से जिम्मा मिला, और जब उन्होंने उस साफ सफाई अभियान पर सवाल खड़े किए तो अगली बार से पता ही नहीं है, अब तो पता ही नहीं है कि आजकल वो है कहां। ऐसे एक नहीं अनेक मंत्री, पर्यावरण पर सवाल उठाने वाले प्रकाश जावड़ेकर जो कभी Narendra Modi के सबसे प्रिय लोगों में थे, पता नहीं है। कानून मंत्रालय में बड़ा जिम्मा संभालने वाले रविशंकर प्रसाद का अब लता पता नहीं है। माइनॉरिटी को एक नया संदेश देने वाले तेज पत्ता की तरह निकाल के फेंके गए मुख्तार अब्बास नकवी साहब का भी अब पता नहीं है।
और मां गंगा खोज रही है कि मेरा बेटा लौट के कब आएगा। मैं बूढ़ी हो गई, मुझमें गंदगी समाहित हो गई। अब तो आम जनमानस नहीं, NGT पूछ रही है। दिल्ली की हवा इतनी प्रदूषण युक्त है कि एक आदमी दिन में 100 सिगरेट का धुआं खींच लेता है, जितना उससे परेशान होता है उससे आबो हवा है। 900 से ऊपर आंकड़े चले गए हैं प्रदूषण के। Akhilesh Yadav ने कहा प्रदूषण खत्म करने आए हैं साहब, आप ना कहते तो दिल्ली का प्रदूषण नहीं बढ़ता, अब तो इतना बढ़ गया। वो कह रहे हैं आप कितना खत्म करोगे, हम उतना बढ़ा देंगे। आलोक सर, आप बाबा भोले के भक्त हैं और बनारस में पले बड़े काम किया, गंगा का बेटा को आपने भी स्वीकार किया होगा 14 से 19 तक, लेकिन अब गंगा का बेटा गंगा का जिक्र नहीं करता। NGT को सवाल पूछना पड़ा है जो स्वायत्त संस्था है।
शिव कुमार जी, मां गंगा का की सफाई का अभियान जो है राजीव गांधी जी ने शुरू किया था और गंगा सफाई अभियान की शुरुआत वाराणसी से हुई थी। सोचिए जरा, गूगल में सर्च कीजिएगा, 1985 या 1986 में शुरू हुआ था, लगभग 40 साल होने जा रहे हैं। और जो आज नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने बोला है, बनारस के DM रामालिंगम से सुनवाई थी आज, एक याचिकाकर्ता सौरभ पांडे, उन्होंने याचिका डाल रखी थी और वर्चुअल सुनवाई हो रही थी। DM साहब बनारस से जुड़े थे, NGT के लोग दिल्ली से जुड़े थे। जब उन्होंने बोला कि आप गंगा का जल पी के दिखाइए, और एक बड़ी बात उन्होंने और भी कही कि गंगा जल वाराणसी में नहाने के योग्य भी नहीं है। अब आप सोचिए, लाखों लोग रोज बनारस जाते हैं कि गंगा जल में, बनारस में गंगा घाट में स्नान करेंगे, बाबा विश्वनाथ का दर्शन करेंगे। और NGT ने कहा कि जब आप गंगा जी को साफ नहीं कर सकते तो गंगा जी के किनारे हर जगह बोर्ड लगवा दीजिए कि गंगा का जल न नहाने योग्य है न पीने योग्य है। और ये किसकी सरकार है? ये ये सनातन धर्मियों की सरकार है। सनातन धर्म के बहुत बड़े संरक्षक बनते हैं हमारे आदरणीय Narendra Modi जी और Yogi Adityanath जी।
DM साहब से पूछा आप कब से बनारस के DM है, पता चला 2022 से DM है रमालिंगम साहब। यहाँ बनारस के पूरे DM का भी जिक्र मैं करना चाहूंगा। DM साहब बोले हम ये लिखवा नहीं सकते, मेरे अधिकार क्षेत्र के बाहर है, सुन लीजिए। DM साहब का जवाब था जब NGT ने कहा कि ये लिख के वहां लगवा दीजिए कि वहां पे गंगा का जल ना आ, पीने लायक है ना नहाने लायक है, तो DM साहब ने असमर्थता जता दी कि ये मेरे अधिकार क्षेत्र के बाहर है। अरे भाई, जब चेतावनी नहीं देंगे जनता को आप। और अभी देव दीपावली के दिन योगी जी गए थे बनारस। वैसे हफ्ते में हर पंद्रह दिन में एक बार बनारस पहुंच जाते हैं। Narendra Modi ने तो फिर भी जिस दिन काशी विश्वनाथ परिसर का विस्तारित परिसर का जिस दिन शुभारंभ हुआ था, पूजा हुई थी, न, जो पूरा कॉरिडोर बना है, उस दिन तो उन्होंने गंगा जी में नहाया भी था। मैंने योगी जी को तो कभी गंगा जी में नहाते नहीं देखा बनारस में। खुद ये लोग नहाएंगे फिल्टर वाले पानी में, और आम जनता जो काशी में मतलब बड़े बड़े दुनिया से लोग आते हैं। शिव कुमार जी, मैं भी जब बनारस जाता हूं ना, दिन में रात में जाके स्नान करता हूं, गंगा स्नान। मैं जब तक गंगा स्नान नहीं करता हूं बनारस, मुझे लगता है कि मैं कुछ मिस कर रहा हूं। अब लखनऊ रहता हूं अठारह साल से, फिर बाबा का दर्शन करने जाता हूं। अब बनारस में तो लाखों लोग रोज पहले गंगा स्नान करते हैं, फिर बाबा का या पूजा पाठ करके घाट से अपने दैनिक कार्य में लगते हैं, निकलते हैं। और सात सालों से योगी जी की सरकार है और दस साल से Narendra Modi जी की सरकार है। अब आप किस पर आरोप लगाइएगा? और सबसे बड़ी बात, जो आपने आरोप लगाया, जो आप बोले कि मैं यहां आया नहीं हूं, मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है। अरे गंगा जी, गंगा जी ने आपको बुलाया था Narendra Modi जी इसीलिए कि गंगा का ये हाल हो जाएगा। और सबसे चिंताजनक पहलू जानते हैं क्या है शिव कुमार जी? अभी महाकुंभ लगेगा चौदह जनवरी 2025 से प्रयाग में महाकुंभ लगेगा।
अभी तो वहां के वहां वहां कई करोड़ लोग स्नान करने आएंगे और गंगा जो है प्रयागराज से बहते हुए बनारस आती है। वहां पा, पानी की क्या स्थिति गंगा जल की पता ही नहीं है। वहां तो गंगा के साथ यमुना के संगम स्थल पे भी बहुत लोग स्नान करते हैं, लेकिन ये मीडिया खामोश है। अभी कांग्रेस की केंद्रीय सरकार होती, Akhilesh Yadav मुख्यमंत्री होते तो सब हल्ला मचा रहे होते कि हिंदुओं की आस्था के साथ बहुत खिलवाड़ किया जा रहा है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
आप बड़ी बेबाकी से आलोक सर की बात सुन रहे थे कि कितना गंगा का जल प्रदूषित है। कहा जाता है कि गंगा मोक्षदायिनी है। भगवान शिव के जलाभिषेक के लिए गंगा से जल लेकर भक्त गंगा स्नान करते हैं और उसके बाद बाबा विश्वनाथ को जल अर्पण करते हैं। ये प्रक्रिया सोमवार को बड़े जोर शोर से चलती है। बाबा भोलेनाथ के भक्त गंगा स्नान करके सीधे बाबा विश्वनाथ मंदिर पहुंचते हैं और उसके बाद जल अर्पण कर बाबा का आशीर्वाद ग्रहण करते हैं। मां गंगा का प्रदूषित होना यह मोदी और योगी के स्वच्छता की पोल खोलता है। कई बार मोदी जी ने वाराणसी में स्वच्छता अभियान का शुभारंभ किया। वो शुभारंभ किस वक्त था, कैसे था, ये सब पोल खोल दी। लेकिन जो अभी आलोक सर कह रहे थे वो बड़ी गंभीर है। अगर ये गैर भाजपा शासित सरकार में ये आदेश जारी हुआ होता तो अब तक नग्न नाच हो रहा होता, नग्न नाच, तांडव हो रहा होता। तांडव होते होते बचाए सिर्फ डेढ़ लाख वोट, यानी अगर कांग्रेस के अजय राय को अस्सी हजार वोट और मिल जाते तो तांडव हो जाता। फिर भी मोदी जी सांसद है वाराणसी के, प्रधानमंत्री का लोकसभा संसदीय क्षेत्र है, कोई ऐरे गेरे का संसदीय क्षेत्र नहीं है। कौन जवाब देगा? अरे गंगा, मां गंगा अपने बेटे की राह निहारती निहारती बेहोशी की हालात में है जो NGT कह रही है।
और पुत्र जरा भी मां के बारे में सोच नहीं रहा है। अब आप सोचिए, जिस मां को मां कहता हो बेटा, उस मां का दुख नहीं देख रहा हो तो आम जनमानस का दुख क्या देखेगा? ये बात आप समझ लीजिए। हमें चाहिए दवाई कमाई पढ़ाई की सरकार, और हमें चाहिए स्वच्छता परक जिंदगी की सरकार। आप दिल्ली में जाइए, जितनी भट्टी में प्रदूषण नहीं है उसे कई गुना दिल्ली में। अपने आप आंखें जली जा रही हैं, सांस लेने में दिक्कत है, देखते ही देखते एलर्जी से जुकाम हो रहा है, खांसी हो रही है, और सरकार कंबल तान के सो रही है। मणिपुर की घटना ने हैरान कर दिया। बेटी को दीवार में कीलें ठोंक दी गई, उसके साथ दुराचार किया गया और दुराचार के बाद दुष्टों ने दीवार में कीलें ठोककर आग लगा दी। हम किससे गुहार करें, किससे सवाल करें? पहले भी एक वीडियो सामने आया था मणिपुर का, उसने दिमाग हिला दिया था। किस जगह आ गए हम? नफरत का आलम इस कदर हावी होता चला जा रहा है, हम आ किस जगह गए हैं? पेशेंस नहीं बचा किसी में। जरा सा सवाल कर दो, जरा सी बात पूछ लो। अब टीवी पे मारपीट होने लगी। पहले मौलाना और पंडित में होती थी, अब प्रवक्ताओं में होने लगी, अब पार्टीगत जो नेता उनमें होने लगी। आलोक सर, गंगा पुकार रही है, बेटा है कहां? बेटा ठीक ठाक है? बेटा इस काबिल है?
बेटा विदेश घूम रहा है, बेटा विदेश घूम रहा है सर। और बटोगे तो कटोगे का नारा देने वाले झारखंड में चुनाव प्रचार कर रहे हैं।
बीमार मां को कौन देखेगा जिसका पानी इतना प्रदूषित हो गया, वो कैसे सांस ले रही होगी?
अरे सोचिए सर, हिंदू धर्म मतलब जो भी लोग नहाने जाते हैं उनकी धार्मिक आस्था होती है सर। वो नहाने जा रहे हैं गंगा जी में कि हमारा, हमको कुछ पुण्य मिलेगा, हमारे पाप कटेंगे। नहाने योग्य पानी में अगर आप नहा, पानी नहीं है वहां नहाएंगे तो आपको बीमारी होगी। साहब स्वच्छ पानी नहीं दे पा रहे हैं।
हर घर जल, घर घर नल, फलाना सल, फलाना जल, फिर भी आप पानी पर सवाल कर रहे हैं।
मतलब कमाल की बात है कि कितना पैसा, कई हजार करोड़ रुपए गंगा जी की सफाई के नाम पे, गंगा जल प्रदूषण मुक्त करने के नाम पे खर्चा हो चुका है। पिछले 40 सालों में सब करप्शन, भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है।
सर मोदी जी पे भ्रष्टाचार का आरोप मत लगाइए।
नहीं नहीं, आप भ्रष्टाचार नहीं तो क्या है भाई, कैसे 10 साल में गंगा साफ नहीं हो पाई? नहीं, क्या कर रहे हैं ये लोग, कर क्या रहे हैं?
नहीं नहीं, वो जो रैली करते हैं उसमें जो खर्च होता है वो कहीं से भी आता है, लेकिन मोदी जी
लख वाराणसी के डी, वाराणसी के वाराणसी के DM पे NGT ने दस हजार का जुर्माना लगाया है, जबकि बहुत बड़ा जुर्माना लगना चाहिए, जुर्माना बड़ा लगना चाहिए साहब।
दस हजार का बहुत ज्यादा नहीं।
गंगा का पानी बनारस में नहाने योग्य नहीं है, आम और आमचन के योग्य नहीं, पीने योग्य नहीं है। ये कितनी बड़ी खबर है सर, ये आज की डेट में उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी खबर होनी चाहिए।
जब आज आचमन के योग्य जल नहीं होगा तो पिएगा कौन? आचमन के लिए तो शुद्ध जल चाहिए।
लेकिन उन्होंने क्या बना दिया है, अब गंगा जी में स्टीमर चलती है साहब बनारस में।
एक टेंट सिटी और बनी थी आलोक सर, चूंकि आपको तो बनारस का पूरी भूमिका पता रहती है।
अरे सर, टेंट टेंट सिटी खत्म हो गई।
वो
टेंट सिटी में वो काम होते थे ना, पूछा मत करिए सर। टेंट सिटी में हर वो चीज होती थी जो गंगा के साथ बनारस में नहीं होनी चाहिए थी, ना गंगा के उस पार। सर मुंह मत खुलवाइए, वो गोवा नहीं है बनारस। आप जरा बनारस को गोवा बनाने की कोशिश की जा रही है। ये पूजा और आस्था का शहर है, दुनिया की सबसे, कहते हैं दुनिया की सबसे पुरानी प्राचीनतम नगरी है। तीनों लोक से प्यारी काशी न्यारी हमारी काशी है, हम लोग कहते हैं, बचपन से हम लोग सुनते चले आ रहे हैं।
सर, सर आप तो सनातन के पुरोधाओं पर सवाल करने लगे।
नहीं सर, ये गोवा बना रहे हैं ये लोग बनारस को, घाटों को। वो देव दीपावली उत्सव कराने का क्या फायदा रहा? आज मेरा मन बहुत दुखी है। दो दिन पहले मैं देव दीपावली का के फंक्शन की का बचाव कर रहा था, लेकिन पी गंगा का पानी नहाने योग्य नहीं है, पीने योग्य नहीं है। उस दिन कार्तिक पूर्णिमा में भी कई लाख लोगों ने बनारस में गंगा स्नान किया है।
सर सवाल ये है कि बनारस से
तो टोटल जो है वहां 80 से ज्यादा घाट हैं।
सर सवाल ये है कि बनारस से 120 किलोमीटर पहले संगम का वो घाट है जहां कुंभ का आयोजन है। कुंभ में 45 करोड़ श्रद्धालु आए जाने की बात कही जा रही है। वो 45 करोड़ श्रद्धालु आएंगे, गंगा में नहाएंगे, वो उसी इलाके में रुकेंगे, प्रदूषण और बढ़ेगा और वो प्रदूषण आगे बढ़ेगा।
नहीं, प्रदूषण कैसे, एक मिनट सुनिए, प्रदूषण कैसे बढ़ेगा अगर गंगा में आज परेशानी क्यों हुई है? आज जो मामला उठा है क्यों उठा है? बनारस में दो छोटी नदियां बोलते हैं, नदियां मत कहिए, अब उसको लिए क्या शब्द का मैं इस्तेमाल करूं, मैं मतलब कहना नहीं चाहिए। एक अस्सी नदी है और एक वरुणा नदी है। और वरुणा नदी और अस्सी नदी में शहर का सबसे गंदा पानी जाता है, वो पानी सीधे गंगा जी में मिल रहा है। व्यवस्था ये की गई थी कि सीवर का पानी गंगा जी में नहीं गिरेगा, उसका ट्रीटमेंट होगा, गंगा में स्वच्छ पानी ही जाएगा। और अस्सी नदी जो है, जहां पे अस्सी घाट होता वहीं पे जाके मिलती है। वरुणा नदी वहां पे गंगा नदी मिलती है जहां पे मोदी जी के नाम से नमो घाट बना है। गंगा जल लेके लोग आते हैं, देश विदेश से आते हैं, बोतल में भर के ले जाते हैं, हर आदमी अपने घर में रखता है, ले जाता है। साल भर पूजा करेंगे गंगा जल से, चीजों को गंगा जल छिड़क देंगे, शुद्ध हो जाएंगी। उस गंगा जल का ये हाल हो गया। और ये बिकी हुई मीडिया, मुझे बड़ा अफसोस है, इस बिकी ही चर, बिकी हुई चरित्रहीन मीडिया, मैं एक बड़ा शब्द बोल रहा हूं, जो पैसे के लिए अपना ईमान धर्म सब बेच चुकी है। और जिस मीडिया में मैंने नौकरी की है बड़े सालों तक, वो खामोश है, क्योंकि उसको कुंभ का बजट दिखाई दे रहा है कि पैकेज फिर नहीं मिल पाएगा उत्तर प्रदेश सरकार के सूचना विभाग से।
गंभीर बात है सर आपकी, गंभीर।
ये काम मीडिया का होना चाहिए सर, मीडिया बता ही नहीं रही है। DM साहब का सिर्फ यही काम है क्या कि हफ्ते में हर हफ्ते वो योगी जी की अगवानी करे? राज्य सरकार में एक प्रदूषण विभाग होता है साहब, स्वच्छ गंगा अभियान जो, उसका क्या स्थिति है?
बिल्कुल।
बड़ी उम्मीद थी हम लोगों को जब उमा भारती जी को 2014 में मौका दिया गया था। बनारस में हवा भी प्रदूषित है, सुबह और शाम वहां डॉक्टरों ने मना किया है, निकलिए मत, सांस लेने की परेशानी की वजह से 500 मरीज रोज आ रहे हैं आजकल। बनारस का डाटा बहुत अच्छा नहीं है, स्थिति अच्छी नहीं है, लेकिन कोई चर्चा नहीं करेगा साहब। गंगा और बनारस, गंगा बनारस से हट जाए तो कोई वैल्यू नहीं है। नदियों से मानव, कहते हैं ना, नदियों की वजह से सभ्यताएं चलती हैं। नदी का खत्म होना मतलब मानव सभ्यता के लिए, मानव समाज के लिए अच्छा संकेत नहीं है। पानी और हवा के बगैर हम आप जी नहीं सकते हैं। दिल्ली में एक्यूआई लेवल 900 हो गया है, उसके लिए केजरीवाल जिम्मेदार ठहराए जाते हैं। फरीदाबाद गुड़गांव में एक्यूआई लेवल भी उसको ही कम नहीं है, गाजियाबाद नोएडा में भी नहीं है, तो उसके लिए किसको जिम्मेदार ठहराएंगे आप?
केजरीवाल को?
उसके लिए नायब सिंह सैनी को जिम्मेदार ठहराइए, Yogi Adityanath को जिम्मेदार ठहराइए।
नहीं नहीं, केजरीवाल सब प्रदूषित कर देता है, केजरीवाल सब प्रदूषित।
सर देखिए, नहीं सर, केजरी सर सच एक बात यह है कि चाहे Narendra Modi हो, चाहे केजरीवाल हो, चाहे Yogi Adityanath, इन नेताओं को कोई मतलब नहीं है। इन लोगों के कमरे में जहां ये बैठते होंगे एयर प्यूरिफायर लगा होगा,
बिल्कुल।
पानी फिल्टर वाला पानी पीते होंगे।
मैंने तो प्रधानमंत्री मोदी को वाराणसी गंगा स्नान करते लोगों ने देखा होगा। योगी जी तो कभी स्नान नहीं करते बनारस जाते हैं तो। वो तो योगी है, उनको तो जान, जब जाते हैं बनारस में गंगा स्नान करना चाहिए, तब ना पता चलेगा स्थिति क्या है। हर जगह वही हाल है। आप किस विकास की बात करते हैं जब ना आपको स्वच्छ हवा मिल रही है, ना स्वच्छ पानी मिल रहा है? ये कौन सा विकास है? ये कौन से विश्व गुरु हम बन रहे हैं?
बड़ी सर गंभीर बात आपने कह दी और बहुत अच्छी तरीके से विश्लेषण किया है इस पूरे प्रोग्राम को। दर्शक देखें जरूर और समझें कि आखिर हो क्या रहा है। फिलहाल इस प्रोग्राम में इतना ही और जल्द फिर हाजिर रहेंगे नए प्रोग्राम के साथ। हमें इजाजत दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।